Namaskar dosto, आप सभी का मेरे channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कच्चे आलू का बहुत ही tasty nasta बनाऊंगी जो बच्चों और बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए कैसे बनाते हैं देखते हैं, वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं।
आज मैं कच्चे आलू का नाश्ता बनाऊंगी। तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने देखिए दो आलू लिया है, इसे छील के और मैंने इसे धो लिया है। अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। तो हम इसे डायरेक्ट पानी में ही जो हम कद्दूकस करेंगे वो पानी में ही गिर जाना चाहिए। तो हमने पानी में ही इसे कद्दूकस कर रहे हैं ताकि आलू अगर हम ऊपर ऐसे कद्दूकस करेंगे ना तो ये काला पड़ जाता है, तो इसलिए हमको पानी में ही कद्दूकस करना है। तो हमने सारे आलू को कद्दूकस कर लिए हैं, देखिए कितना बढ़िया से कद्दूकस हो गया है। तो चलिए आगे बताते हैं। तो हमने एक कढ़ाई में एक गिलास पानी डाल दिया है और गैस गरम चालू करके चालू कर दिए हैं। फिर हम इसमें जो हमने कद्दूकस किए हैं आलू उसे डाल देते हैं। तो हमारे जितने भी आलू रहेंगे हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए हमने सारे आलू को डाल दिए हैं और फिर हम इसमें आधा गिलास और पानी डाल देंगे। तो कुल हम डेढ़ गिलास पानी का यूज़ किए हैं। और फिर इसे हम ढक्कन लगा के उबलने के लिए रख देते हैं। फिर ये कुछ देर के बाद उबलने के बाद हम देखेंगे क्या करना है इसे। तो देखिए हम देख रहे हैं, तो देखते हैं हमारा आलू उबल गया है कि नहीं। वैसे तो हमने आलू को कद्दूकस कर लिया है, तो ये उबलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तुरंत उबल जाएगा। मतलब एकदम ज़्यादा ही उबलने नहीं है, मतलब हल्का सा नरम हो जाना चाहिए आलू हमारा। तो आलू हमारा अब नरम हो गया है। अब हम इसमें डालते हैं जीरा पाउडर आधा चम्मच है, और फिर ये नमक है, और फिर हम डालते हैं इसमें आधा चम्मच के करीब हम चाट मसाला डालते हैं। ये डाल दिए हमने। फिर हम इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज हमको डालना है। फिर मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, मैं मिर्च थोड़ा सा ही डाल रही हूँ। अगर आप बच्चों के लिए नाश्ता बना रहे हैं तो मिर्च का ध्यान रखिएगा, ज़्यादा मिर्च बच्चे नहीं खा पाते हैं। फिर हम इसमें एक कटोरी सूजी डालते हैं। दो आलू में हमको एक कटोरी सूजी लेना है। फिर हम इसमें धनिया के पत्ते डाल देते हैं और फिर इन सबको अच्छे से हम मिला के और इसे हम पका लेंगे। इस तरह से हम चलाते हुए इसे अच्छे से हमें पकाना है ताकि हमारा सूजी भी पक जाए। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देते हैं मिर्च पाउडर और फिर इस तरह से चलाते हुए आपको इसका पानी सुखा लेना है। तो इसे आप लगातार चलाते रहिएगा, नहीं तो सूजी नीचे चिपकने लगता है।
दोस्तों, ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है, आप ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा, यहाँ तक कि बड़ों को भी बहुत ही पसंद आता है। मतलब बच्चों से ही नहीं बचेगा तो बड़े कहाँ से खा पाएंगे, इतना tasty nasta बनता है। तो देखिए ये पूरी तरह से सूजी का जो हमारा आलू का पेस्ट है पूरा तैयार हो गया है। तो हम एक ट्रे चाहे थाली कुछ भी हो उसमें आप नीचे तेल लगा लीजिएगा और उसमें सारे पेस्ट को डाल के हमें फैला लेना है। हमें इसकी जो परत हम फैलाएंगे ना ही एकदम मोटा परत फैलाना है और ना ही एकदम पतला, हमें मीडियम परत फैलाना है। और फिर हम इसे फैला के इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो पहले तो हम इसे अच्छे से फैला लेते हैं। तो आप जैसे पलटा की सहायता से बढ़िया से इसे फैला लीजिएगा। तो अगर आपके पास ट्रे ना हो तो आप थाली में भी इसे इस तरह से फैला सकते हैं। बस इतना ध्यान रखिएगा आपकी जो परत आप फैला रहे हैं वो ज़्यादा मोटी ना हो और ना ही ज़्यादा पतली हो, मीडियम होना चाहिए। तो देखिए ये हम इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। फिर जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसका क्या करते हैं देखते हैं। तो ये जो हमने आलू का पेस्ट तैयार किया था वो ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे कट लगा रही हूँ। तो मैं थोड़ा बड़ा बड़ा कट लगा रही हूँ, बड़े पीसेस कट कर रही हूँ। तो हम इतने में तीन चार कट लगा लेंगे। तो मैंने तीन कट लगाए हैं। फिर हम इसे इस तरह से भी कट लगा लेंगे। देखिए दोस्तों, आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी इस इस नाश्ता को दे सकते हैं, बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा। या फिर जैसे शाम को हल्की फुल्की भूख में भी आप इस नाश्ता को चाय के साथ ले सकते हैं। देखिए फिर हमने इसे बीच से भी कट लगा लिए हैं। तो हमने जितने भी हमारे जो हैं पीसेस हम उनको कट कर लेते हैं। देखिए मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, कट कर ली हूँ। देखिए कितना बढ़िया से बना है, देखिए बहुत ही अच्छा। आप इसे दो तीन दिनों तक फ्रिज में रख के स्टोर भी कर सकते हैं। जैसे आप बना लीजिए और इसे कट करके फ्रिज में रख दीजिए और जब भी मन हो आप इसे निकाल के तल के खा सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया से पीसेस बने हैं, बहुत ही अच्छा। तो चलिए अब हम इसे तलने की तैयारी करते हैं। तो हमने एक बर्तन में जो हमने भगोना लिया है उसमें हम तीन चम्मच अरारोट डालेंगे। हमें इसे बेसन में नहीं तलना है। अगर हम बेसन में तलेंगे तो बेसन की जो लेयर होती है बहुत मोटी हो जाती है, तो ये बहुत अच्छा नहीं लगेगा। तो हम इसे अरारोट में ही तलेंगे। तो हम इसमें तीन चम्मच लिए हैं, अगर आपको जितना लगे उतना आप डाल सकते हैं। और हम थोड़ा सा नमक डालते हैं।
और फिर हमने इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हमारा पेस्ट भी तैयार हो गया है। और फिर हमारा जो ये पीसेस है, हम इसे, और मैंने इधर ना कढ़ाई में तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है तो हम इसे इस तरह से डुबाएँगे। देखिए, और फिर हमने लिया है ब्रेड का चूरा। इसे आप इस तरह से लपेट दीजिएगा ब्रेड में, जो हमारे पीसेस हैं उसमें। और फिर इसे हम तेल हमारा हाई टू मीडियम गर्म होना चाहिए। तो हम इसे डालते जाएँगे इस तरह से पेस्ट में डुबा डुबा के और जो ब्रेड का चूरा है उसमें लपेट के हम इसे तलते जाएँगे। अगर आप ब्रेड का चूरा बनाना चाहें तो आप जैसे ब्रेड को सेक लीजिएगा, चाहे टोस्ट को सेक के आप टोस्ट तो वैसे भी ये रहता है, हार्ड रहता है, आप उसे मिक्सी में पीस लीजिएगा और इसका चूड़ा तैयार कर लीजिएगा। तो देखिए हमने जितने हमारे कढ़ाई में पीसेस आए हमने उतने डाल दिए हैं और फिर हम इसे तल लेते हैं। और हमें मीडियम टू हाई फ्लेम में इसे तलना है। जैसे थोड़ा हाई कर दिए, कर दीजिए फ्लेम, फिर थोड़ा मीडियम कर दीजिए। देखिए कितना बढ़िया सा नाश्ता बना है और बहुत ही कुरकुरा, बहुत ही टेस्टी लगता है। दोस्तों आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो हम इसे निकाल लेते हैं कढ़ाई से। तो इस तरह से और भी जो हमारे पीसेस बचे हैं उन्हें भी मैं तल लेती हूँ। तो इस तरह से आप डाल डाल के तल लीजिएगा। तो देखिए हमारा जो नाश्ता था आलू का बन के तैयार हो गया है, बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसे चटनी के साथ साथ हरी वाली चटनी के साथ, सॉस के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो मैंने तो सॉस रखा है, मैंने चटनी नहीं बनाया है। फिर क्योंकि बच्चों को अधिकतर ना सॉस के साथ ही अच्छा लगता है तो इसीलिए मैंने सॉस रखा है। तो आप चाहे तो चटनी के साथ भी इसे खा सकते हैं। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबा दीजिएगा जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन।